वेल्कम टु न्यू लेसन इस लेसन में मैं आपसे बात करूँगा कुछ इंपॉर्टेंट वर्डप्रेस प्लगिन्स के बारे में जी हाँ वर्डप्रेस की सबसे अच्छी चीज क्या है कि आपकी जो भी रिक्वार्मेंट है उसके लिए आपके पास प्लगिन अवेलिबल है राइट बट कुछ प्लगिन्स ऐसे हैं जो की बहुत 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 जादा जरूरी हैं और आपको वो प्लगिन्स जरूर जरूर बारे में बताने वाला हूं तो नम्बर वन प्लगिन है अलीमेंटर हम लोग यूज्स करहे हैं हम जो भी अपनी वेबसाइट बना रहरे है वो हम Elementor पे ही बना रहे हैं ठीक है तो इसके बारे में ज़्यादा मुझे बताने की ज़रत नहीं है दूसरा plugin जो है Yoast SEO WordPress में SEO करना बहुत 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 ज़्यादा easy है और Yoast SEO की help से आप on page SEO बड़ी आसानी से WordPress पे कर सकते हो बहुत ही आसानी से मैं आपके लिए एक अलग से वीडियो बना दूँगा Yoast SEO के बारे में वो again स्कोर्स का पार्टनी है बटेक मैं bonus वीडियो आपको बना के दे दूँगा कि Yoast SEO कैसे काम करता है क्या-क्या W3 Total Cache plugin क्या करता है तो यह plugin आपके website के caches clean करता है HTML CSS minification करता है इन सब चीजों से होता क्या है आपकी website fast हो जाती है आपके website की जो load speed है fast हो जाती है अगर आप free use करना चाहते हो तो आप W3 Total Cache use कर सकते हो अगर आप premium plugin यूज़ करना चाहते हो तो आप WP Rocket यूज़ कर सकते हो WP Rocket भी सेम काम करता है बट बैटर तरीके से काम करता है तो अगर आप paid लेना चाहते हो then you can go for WP Rocket अगर आप free use करना चाहते हो then W3 Total Cache is good enough उसके बाद जो plugin आता है वह है Smush अब यह Smush क्या करता है तो Smush जो है आपकी website पर जितनी images हैं उन्हें उनका size छोटा करता है जैसे आप नाम से ही समसकते हो Smush तो जितने भी वह आपकी website पर images हैं उन्हें Smush करता है उन्हें छोटा करता है size ताकि अगेन आपके website की load speed अच्छी रहे अगला plugin जो है वह है essential elementor add-ons अगेन यह plugin भी हम use कर रहे हैं इस plugin से क्या होता है तो इस plugin से आपके website में कुछ नए elementor के features आप add कर सकते हो अगेन इसके भी pro और paid pro और free दोनों version है हम free use कर रहे हैं in case अगर आप pro use करना चाहते हो then you can upgrade the plugin अगला जो plugin है वह है WooCommerce WooCommerce क्या करता है तो WooCommerce से आप अपनी website को e-commerce बना सकते हो e-commerce product sell कर सकते हो wordpress के उपर again WooCommerce के उपर तो मैं पूरा आपको separate आगे वीडियो बना के दूंगा ही जिसमें पूरा WooCommerce का setup करके देखेंगे then है आपके पास Google Tag Manager ठीक है Google Tag Manager Google Tag Manager क्या करता है तो Google Tag Manager से आप अपने website के tagging solution कर सकते हो अपनी website पे जो भी आपको अलग-अलग tags लगाने है वो सारा काम आप कर सकते हो Google Tag Manager के help से tags अलग-अलग कौन से तो आपके tag हो गये आपका Facebook Pixel हो गया आपका Google Analytics हो गया तो यह सारे tag आपके त्रू लगा सकते हो Google Tag Manager अगला plugin जो है वो है WP Forms WP Forms हम क्या करते हैं हम अपने website पे forms लगा सकते हैं WP Forms की help से और लोगों के email addresses वगरा collect कर सकते हैं देन WP Forms के भी free and paid version दोनों हैं अगर आप paid लेना चाहते हो then I'll recommend कि आप active campaign लो active campaign क्या है आपका तो active campaign email marketing software है जिसकी help से आप emails भेज सकते हो और active campaign के through a form भी अपनी website पे लगा सकते हो मैं खुद active campaign यूज करता हूँ अपनी सारी emails भेजने के लिए तो you can go for active campaign बहुत ही बहुत ही अच्छा tool है then you have talk.to या pure chat ये दोनों आप किसले यूज कर सकते हो तो ये दोनों आप यूज कर सकते हो चैटिंग के लिए अगर आपको अपनी website पे live chat का option डालना है तो उसके लिए आप ये दोनों में से कोई भी plugin यूज कर सकते हो then next one is pixel caffeine pixel caffeine कि सीच के लिए है तो pixel caffeine है just facebook pixel के लिए अगर आप अपनी website पे facebook pixel install करना चाहते हो then आप pixel caffeine यूज कर सकते हो इससे बड़े easy तरीके से आप facebook pixel अपनी website पे install कर सकते हो ठीक है तो ये सारे plugin है जो आपको यूज करने है plugin install करना तो आपको पता ही है simple है plugins में जाके आप install कर सकते हो मैं Yoast का आपके लिए अलग से एक बना होगा ताकि आप सीख सको कि इन दोनों को कैसे हम install करते हैं ठीक है जी thank you so much for watching this lesson